Welcome to my YouTube channel. Hi guys, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आपके लिए बहुत ही अच्छा सा एक Saree Draping का तरीका लेकर आई हूँ जो बहुत आसानी से आप कर सकते हैं। आप किसी भी जॉर्जेट या किसी तरह की साड़ी में कर सकते हैं। तो पहले हमें टकिंग करना होगा फ्रंट से और ला करके वहीं पे एंड करना होगा। टकिंग को आप बहुत फिनिशिंग के साथ करना है, एक बहुत परफेक्ट तरीके से हमें साड़ी पहनना है क्योंकि जॉर्जेट की साड़ी वैसे ही बहुत प्यारी लगती है और उसे पहनने का तरीका भी आसान होता है, लेकिन परफेक्ट तरीके से कैसे पहनना है वो आपको आज मैं बताऊंगी। तो वहाँ पे टकिंग करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे पहले छोटे-छोटे प्लेट्स डालने हैं। ये आपके आंचल यानी कि पल्लू के प्लेट्स हैं। तो हम ऐसे नॉर्मली प्लेट्स को कर लेते हैं और आपको जितनी लेंथ रखनी है पल्लू की आप उतना रख लें। उसके बाद से हम अपना प्लेट डालना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे हम ऐसे कर लेंगे और इसके बाद से अब अपना प्लेट्स डालना स्टार्ट करते हैं। और बहुत ही आसानी से आपको इसमें थोड़ा ध्यान देना है, जैसे मैं कर रही हूँ बिल्कुल आप वैसे ही करें, तभी आपका जो साड़ी का लुक है वो परफेक्ट तरीके से आ पाएगा। तो प्लीज़ इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। और ट्रस्ट मी गाइस, अगर आप ऐसे फॉलो करके अगर ऐसा साड़ी ड्रैप करोगे तो आपकी साड़ी बहुत प्यारी लगेगी और आप भी बहुत अच्छे दिखोगे, हॉट लुक देगा ये बहुत अच्छा सा। तो हमें सिंपली अपना प्लेट्स ऐसे क्रिएट करना है, हाँ बिल्कुल ऐसे। और जितने प्लेट्स बन पा रहे हैं छः मीटर की साड़ी में एट प्लेट्स तो आराम से बन जाते हैं। तो उसके बाद से हमें इसको टकिंग करना होगा, लेकिन टकिंग करने से पहले एक चीज़ का आप ध्यान, इधर से नहीं, बिल्कुल सही, हमें इस तरह से टकिंग करना है। अक्सर हम लोग रॉन्ग साइड टकिंग कर देते हैं जिससे हमारी साड़ी का लुक ख़राब लगता है। तो प्लीज़ इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, टकिंग बिल्कुल जिधर मैं कर रही हूँ वैसे आपको करना है। इससे जो हमारा कमर के पास जो लुक आता है ना बहुत ही प्रिटी आता है। वो तो बहुत देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो बिल्कुल आप ऐसे ही करें। इसके बाद हम अपना जो पल्लू है उसको बनाएंगे। तो ये देखिए ऐसे ले जाएंगे और आप अगर कमर ढकना भी चाहते हो तो कमर भी ढक जाएगी इससे आपकी। तो अब अपना हम पल्लू बना लेते हैं। तो सिंपली हमें अब पल्लू बनाना है ऐसे, बिल्कुल ऐसे। आप छोटे-छोटे प्लेट्स बनाएं क्योंकि इससे ऐसा नहीं है कि आप गलत गंदा लगेगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। लाइक बहुत हॉट जैसा लुक नहीं देगा, आपको बहुत ही सुंदर देगा। हॉट तो लगोगे लेकिन सब कुछ कवर रहेगा। इसकी अच्छी बात तो ये ऐसा नहीं कि कहीं ये दिख रहा है तो वो और लगता है। कॉमन सी चीज़ है, साड़ी जो पहनता है वो चाहता है कि कवर है सब कुछ, तो इससे आपका कवर भी रहेगा और लुक भी आपका बहुत ग्लैमर अच्छा वाला आएगा। तो ये वाला आप ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार, आप खुद ही देखेंगे कि कितना प्यारा लुक लग रहा है और कहीं से कुछ भी दिखने की भी टेंशन फ्री हो जाते हो, कुछ भी ऐसा नहीं होता है। तो सिंपली हमें प्लेट्स प्रॉपर वे में बनाना है।
तो आप अपने शोल्डर पे रख लीजिए। प्लेट्स बनाने का बहुत आसान तरीका है, उसके बाद हम ईज़िली बना पाते हैं, हाथ से छूटने का भी टेंशन नहीं होता है। तो ये हमें ऐसे कर लेना है, ये देखिए, तो ये ऐसे हो गया। और जितनी लेंथ रखनी है आप उतना रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो वैसे हमें भी ऐसे ही रखना है। तो ये देखिए, छोटे-छोटे प्लेट्स को, एक-एक प्लेट्स को हमें प्रॉपर वे में पकड़ पकड़ के आ, बनाना होगा, नहीं तो हमारा साड़ी का जो लुक है ना वो ख़राब हो जाना है और हमें अपने साड़ी का लुक ख़राब नहीं करना है। इस चीज़ का हमें ख्याल रखते हुए हम प्लेट्स को प्रॉपर वे में ऐसे कर रहे हैं, ठीक है। तो आप भी बिल्कुल ऐसे ही करिएगा। और ये देखिए, बिल्कुल ऐसे केयरफुली आपको करनी है। और इसके बाद से जो हमारा प्लेट्स जो कंप्लीट हो चुका है, हमें वहाँ पर एक पिन से सिक्योर कर लेना है। पिन को हमेशा बैक की तरफ लगाना है। हम हमेशा से आपको बताते आ रहे हैं कि हमेशा जब आप प्लेट्स बनाते हो या पल्लू का, तो उसमें आपको प्लेट्स जो है बैक की तरफ लगानी, ताकि आप फ्रंट में हल्का सा भी झुकोगे, अगर आगे लगाओगे तो प्लेट्स जो है ख़राब हो सकते हैं और आगे लटक सा जाएगा तो गंदा लगेगा। हमें यहाँ पे हल्का ढीला बनाना है। देखिए बहुत ही ग्लैमर लुक दे रहा है। और आपको मैं बता दूं, अगर आप इसे कवर करना चाहते हो इसी पतले प्लेट्स में, तो आपको सिंपली ये करना है कि आपको थोड़ा सा खींच करके जो पल्लू का है, जो मैं जहाँ पे मैं पकड़ रखा है प्लेट्स बना रही हूँ, उसको ला करके जो हमारा प्लेट्स बना है साड़ी का, वहाँ पे टकिंग कर लें। ये वाला लुक आप एक बार ज़रूर क्रिएट करिएगा, सीरियसली बहुत ही प्यारा लगता है ये, बहुत ही गॉर्जियस। और यहाँ पे एक पिन लगा लेंगे, बहुत ही हॉट लुक देता है ये। और अगर आप कवर करना चाहते हो तो आप कवर भी कर सकते हो। मुझे ऐसा बहुत प्यारा लग रहा है, बहुत ही क्यूट सा, बहुत ही प्यारा सा हॉट सा लुक दे रहा है। आप अपने फेवर फेयरवेल पार्टी में कर सकते हो या किसी फंक्शन में, शादी की पार्टी में जा रहे हो तो ये वाला लुक डेफिनेटली क्रिएट कर सकते हो। बहुत आसान है और एक बार आप करोगे तो आपसे सब पूछेंगे कि यार कहाँ कैसे किया, बहुत प्यारा लग रहा है, क्योंकि सच में ये बहुत प्यारा लुक है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करना इसे। So I hope you guys आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए वीडियो कैसी लगी।